सो, आज के इस वीडियो में हम तीन इंपॉर्टेंट टर्म को समझने वाले हैं जो कि आपकी क्वेश्चन डॉक्यूमेंट से रिलेटेड है। इसमें से पहला टर्म है आपका फ्री हैंड फोर्जरी या फिर फ्री हैंड का बेसिकली क्या मतलब है। सो फ्री हैंड का मतलब होता है कि जब कोई भी इंडिविजुअल कुछ राइट करता है किसी भी सरफेस पर तो वहां पर प्रॉपर गाइडेंस की अवेलेबिलिटी नहीं होती है। जहां पर कोई भी इंडिविजुअल कुछ लिखता है और प्रॉपर गाइडेंस अवेलेबल नहीं होता है, प्रॉपर प्रैक्टिस नहीं होती है, तो वो राइटिंग आपकी फ्री handwriting कहलाती है। सेकेंड टर्म है आपका यहाँ पर फेदर्ड स्ट्रोक। फेदर्ड स्ट्रोक का मतलब होता है जब कोई भी लेटर है उसमें जो अब आपकी सिरेटेड लाइंस बनने लगती हैं, यानी कि जो लेटर के जो स्ट्रोक्स बनते हैं वो प्रॉपर आपके नहीं बनते हैं, उसमें सिरेटेड लाइंस अवेलेबल होती हैं, तो वो चीज जो रहती है आपकी वो आपका फेदर्ड स्ट्रोक कहलाता है। थर्ड टर्म है आपका फिलीफॉर्म स्क्रिप्ट। फिलीफॉर्म स्क्रिप्ट को हम थ्रेडी राइटिंग भी कहते हैं क्योंकि यहाँ पर जो लेटर्स होते हैं वो एक थ्रेड की तरह से आपको नजर आते हैं। ये एक तरह का टाइप ऑफ राइटिंग होता है जहां पर जो लेटर्स होते हैं उनमें कर्सिवनेस अवेलेबल होती है, लेकिन जो लेटर बने होते हैं तो उनको अलग अलग से आइडेंटिफाई करना आसान नहीं होता है, तो वो चीज आपकी फिलीफॉर्म स्क्रिप्ट कहलाती है क्योंकि यहाँ पर जो लेटर्स होते हैं वो थ्रेड की तरह से बनते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो एसेंडर्स और डिसेंडर्स होते हैं किसी भी लेटर के वो बहुत ज्यादा होते हैं और यहाँ पर जो आपकी राउंडनेस होती है किसी भी लेटर की वो उतना परफेक्टली नहीं बन पाती है, तो इसी वजह से कर्सिवनेस अवेलेबल होती है। लेटर्स जो होते हैं बहुत ज्यादा आपके थ्रेड की तरह से बनते हैं, फिलामेंट के जैसा उनका स्ट्रक्चर बनता है, तो इसी वजह से इस राइटिंग को हम बोलते हैं फिलामेंट स्क्रिप्ट। सो उम्मीद करती हूँ ये तीनों टर्म आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे एंड ऐसे ही और सारे टर्म्स को जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन प्रेस कर लेंगे फॉर डेली अपडेट्स।